अब बहुतिक मात्रों के साथ पूरुलगन पूरुलगन मतलब प्रीफिक्स कहते है उनको जैसे बहुतिक मात्रों के अगर हम बात करें लंबाई का मात्रों होता है इसके पहले हम लगाते हैं कि में जाता है मिली मीटर जो मिली है यह पूरुलगन है तो ऐसे कुछ और भी पूरुलगन है जिनके हम यहां पर डिसकस करते हैं इसके लिए अपने को एक टेबिल बनानी है इसको याद रखना है यह जो टॉपिक है यह अपने को नियुमेरिकल में कापी हैल्प करेगा तो अच्छे से समझने है अपने को ताकि पनी जो कैल्कुलेशन है बहुत फास्त हो जाए तो तो समझते हैं तो यह पे टेबिल बनेगी यह है बूरुलगन यहां पर उसका परती लिखेंगे और यहां पर उसका टेक्टर लिखेंगे बुणान क्लिखेंगे तो यह आपको यहां रखने में तुछ दिनाइन आप बना लेना यहां पर पूर लगते को कौन पौन से हैं उनको लिखते हैं यहां पर डैसी उसके बादे सेंटी नेक्स्ट मिली माइक्रो नेनो पीको फेम्टो फेम्टो को आपको फर्मी भी कह सकते हो इस अब को याद करने हैं याद हो जाएंगे एक दूबार याद देंगे तो डैसी सेंटी मिली माइक्रो नेनो पीको फेम्टो एंड एटो डैसी का जो परतीक होता है होता है डी शेंटी का होता है है छी मेर्जें का होता है माइक्रो का होता है मियू पार मध्याश्यी को हम लिखते हैं हैं समॉल यं से पीको होता है जो पी सम्कूल लेक्रो से और घटो को लिखते हैं इसे प्रतिक हो गहीं अब हम बात करें कि फेक्टरस की मतलब डेसी अगर आपने को कहीं पर भी लिका मिल जाता है तो डेसी का मिनिक होता है 10 to power minus 1 ऐसी सेंटी का मिनिक होता है 10 to power minus 2 मिली का होता है 10 to power minus 3 माइक्रो होता है 10 to power minus 6 नैनो होता है 10 to power minus 9 पीको होता है 10 to power minus 12 फेम्टो होता है 10 to power minus 15 हैट होता है 10 to power minus 18 तो यह पूरे टेपि अपने को अच्छे से लड़न होने कि यह कापी है कैसे का मैंगी उसके बार में भी अभी हम डिसकस करेंगे साथ में दूसी डेवलोर है उसको यहीं पर बना लेते हैं सेम इसकी देशी है तो देखो पावर याद रहना माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 3 का डिफ्रेंस है यांबर 3 6 9 12 15 18 ते रहे तो इक बार इसको दूबार से बेखो दैसी सेंटी मिली माइक्रो नेनो पीको फेम्टो एटो बैसी को हम लिखते हैं स्मोल डी से तेंसी का मिनिंग होता है 10 तो पावर माइनस 1 सेंटी को लिखते हैं सी से इसका मिनिंग होता है 10 तो पावर माइनस 2 मिली का मिनिंग होता है 10 तो पावर माइनस 3 माइक्रो का मिनिंग होता है 10 तो पावर माइनस 6 नेनो का मिनिंग होता है 10 तो पावर माइनस 9 पीको का मिनिंग होता है 10 तो पावर माइ सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसके बाद हम लिखते हैं उसका पर्ती और उसके बाद हम लिखते हैं उसका फैक्टर यह पिना अगें तो किलर जो पूर लगन है बस्ते अपना मेका उसके बाद है ठेक्टा याद करने समय को इस्टाइब में घुड़ा सा खजीव लगीगा बाकी आसानी से याद हो जाते हैं देका, देक्टा, किलो, लेगा, गीगा, एरा, पेटा, और एक्सा देका का में परतिक होता है, देका का में परतिक होता है सानी सानी को लिखते हैं कैसे, में गीगा को गीगा को, जीशे, एरा को, ठीशे, पेटा को, पीशे, जानतना यह हम कैपिटल पी और यह पी को रेक्स है एक्सा इस्वम परतिएं, कैपिटल पी से मेगा मिनिक होता है 10 to power 1, 1t is 10 to power 2, 2kg होता है 10 to power 3, 1, कि mm आंट भलवन ऊस्ट कभगत और एक्सातर है क्पोपार अपियोगर एक्सांच्प्र नच्पर इंधार ईतके Всемि इवाघे अ켜गόσुजा इनग्वें आधर मेतीफोर है को दन स्ब्सक्राइल इक्सांच्पर 20 संभु सेख़़जा है कि हुआ मेतीफ़second है है बसी जो पूर लगन है इनको अपने को याद करना है याद किया से करना है देको डेका हेक्टा किलो वेगा गीगा टेरा टेटा और हैक्सा यह कि सिंबल है अगर आपने को फिजिक्स में कहीं पर भी डेका लिखा मिल जाए उसकी जगे हम डिरेक्ट टेल्स तु पावर वल पूर लगन की इसको मैंने छोटा बना दिया इदर एक क्या काम में आती है जासे मालगों जाए उसको समझते हैं क्या में का में तो यह पर हम इसको लिखेंगे पर कर देंगे 10 to power minus 2 और मेंटर को एंगी तरी रखेंगे मेंटर तो यह मेंटर में कर्णवर्ट हो गया ऐसे ही जैसे support अपने को लिखा हुआ है 9.8 mm मिली मीटर तो मिली की जगे हम फुट करनेंगे 10 to power minus 3 तरी कर्णवर्ट हो गया मेंटर में इसे और देखो तिसे 5 kg किलो का मतलब होता है देखो टेबल में किलो का मतलब होता है 10 की भाद 3 10 की भाद 3 का मतलब 1000 किलो की जगे हम रखेंगे 1000 और ग्राम को ग्राम रहने देखेंगे तो 5 gives equal to डेरेक्ट हम ऐसे लिख सकते हैं 5000 ग्राम 1 kb 1 kb का मिनिक होता है 1 kilobyte 1 kilobyte हम लिख सकते है 10 to power 3 3 byte में करनोट हो जाएगा ऐसे 1 mp 1 mp होता है m का मतलब होगा mega mega की जगे हम रखेंगे 10 to power 6 तो यह byte में करनोट हो गया ऐसे ही 1 gb 1 gb हो जाएगा देखो g का मतलब giga और giga का मिनिक होता है 10 to power 9 तो यह हो जाएगा 1 into 10 to power 9 by तो ऐसे हम easily convert कर सकते हैं तो यह चीज़ अपने को calculation में हो जादा help करेंगी जब हम numerical शोल करेंगे उसके बाद एको जैसे ही अपने को बोलता है किसी object के उपर जो आविस है वो है 15 micro इसको फूला में convert करना है तो यह सब चीज़ आपने को numerical में बोत जादा help करेंगी तो इनको दोनों टेबल अपने को अच्छे से देख लेना इनको और याद करना है इनको नेक्स्ट ओर देख सकते हैं आप लोग एक्जामपल मालों किसी object के पर वस्तु के पर आविस है 18 नैनो कुलाम तुझे को नैनो का मिनिक देखो क्या होता है टेविल में 10 to power 9 तो यहां पर हम डारिक फूट कर देंगे 10 to power minus 9 तो यह कुलाम में करना हो गया तो यह सब देख अपने को काम ने आएंगी थैंक्यू